हेलो गाइस नमस्का दोस्तों दिस इस विक्टा टैंगो सियारा मैक सियारा और यह मेरा पहला वीडियो है आज हम बात करने वाले हैं मुंबई पीजा बायो मेट्रिक्स के बारे में सो बकल अप यॉर सीट बेल्ट्स एंड लेट्स को सो बात करते हैं डॉक्यमेंटेशन की तो चार डॉक्यमेंट्स बहुत नेसेसरी हैं आपको लिखे ही जाने हैं सबसे पहले आता है आपका अपोइंट्मेंट लेटर उसके बाद आपका पासपोर्ट उसके बाद आपका डीएस वनसिक्स्टी कन्फॉर्मेशन और दा लास्ट यह चार डॉक्यमेंट्स आपको लिखे ही जाने हैं सो गाइस अगर मैं आपको मेरा एक्स्पीरियंस शेयर करू तो मेरा बायो मेंट्रिक 15-20 मिनिट्स में हो गया था वन यू विल रीच तोवर्ट्स दा गेट चो में गेट चाप एंटर करोगे तभी ही उदर आपको लिखे ही वाप्यंट में पड्स देन घर अपको अंडर चोड़ दे की आपको अड़े लो अंडर मेगे लेडिक एंडर आपको फ्रस्ट फ्लोर पे जाना हैं रोगे फिर हावी ओनर मैं वबावी लोगेश्ट रूम एक बैक बड़े ही ही यह अंडर मोबाल फोन्स एलेक्ट्रोनिक गजट्स कुछ अलाओ नहीं अंदर अगर आपको आपकी बैक छोड़ने है तो दे लोकर विल कोस्ट यू अराउंड 500 बॉक्स तो मैं आपको सजेस्ट करोगा कि आप आपके फ्रेंड को या फिर किसी भी रिलेटिव को साथ लेके चला ताकि आपके वो उदर पैसे बच जाए क्योंकि यह प्रोसेस है 15-20 मिनिट्स का तो फिर 500 बॉक्स इस तू मच फॉर 15-20 मिनिट्स उसके बाद फिर आपका सिक्योरिटी चेकिंग होगा आपको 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 आगे बेजेगे आगे एक रूम आएगा उदर एक ओफिसर बेटे रहेगे वो फिर से आपका पासपोर्ट स्कैन करेगे उसके बाद DS-160 स्कैन करेगे सब कुछ चेक करेगे सब इन्फोरमेशन मैच हो रही है या फिर नहीं हो रही है पन्स चेकिंग ऑफ पासपोर्ट इस पहता है पिर उसके बाद वो ऑफिसर आपके पासपोर्ट पर एक स्टिकर लगाएगे वो वाइट कलर का स्टिकर रहेगा पीछे वाले साइट पे पासपोर्ट के वो बहुत इंपोर्टन मैच उसको छेडना मत या फिर उसको निकालन उसको वैसे ही रहने देना है फिर दन आपको एक token number दिया जाएगा so according to that token number उदर counters रहेगे for your biometrics और जबी भी आपका token number आएगा आपको वो वाले counter पे जाना है for your biometrics so once you go there आपको आपके left hand के 4 fingers वो machine पे रखने उसके बाद right hand के and then both the thumbs once this is done उसके बाद वो लोग आपका एक photo निखा लेगे so while taking the photo picture obviously उनके पास ही white background रहता है और उनके पास ही camera रहता है so make sure for boys आपके hairline नीचे नहीं रहने चाहिए आपकी hairline ऊपर रहने चाहिए आपका forehead visible रहना चाहिए उस time and then yeah they'll check your DS-160 once again and the passport you're done with your biometrics so guys this was all about biometrics I hope you like the video please like share subscribe and comment this is Victor Tango Siara Mike Siara signing off